साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जो APS अर्थात अपर निजी सचिव 2023 की प्रारंभिक परीक्षा आपकी जनवरी 2024 में होनी है, उसके लिए Practice Set देख रहे हैं। और इसके तहत हम लोग Rajeev Publication के द्वारा जो Solved Paper और प्रैक्टिस बुक के नाम से जो एक मैगजीन प्रकाशित की गई है, जिसमें आपके 15 Practice Set दिए गए हैं, उन्हीं में से इस वीडियो में हम लोग Practice Set No 6 को इस वीडियो में कवर करेंगे। यदि आपने इसके पहले के वीडियो या Practice Set को नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट की लिंक दी गई है, वहां से जाकर के आप पहले के वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले हम लोग सामान्य ज्ञान पे आधारित जो 50 प्रश्न हैं उन प्रश्नों को देखते हैं। पहला है DPAP का विस्तारित रूप क्या है? तो इसका है drought prone area programme, drought prone area programme, ठीक है, सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम, जिसे उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में केंद्र सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया था। अगला है शब्द संक्षेप GSLV। GSLV का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप है geo synchronous satellite launch vehicle. GSLV का नाम आप जब भी कोई सैटेलाइट या उपग्रह को जो है प्रक्षेपित किया जाता है उस समय आप इसका नाम सुनते हैं GSLV का, geo synchronous satellite launch vehicle. आगे बात करते हैं शब्द संक्षेप DRDO से आशय क्या है? DRDO का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका है, इसका फुल फॉर्म है defence research, C option defence research and development organisation. अगला है संकेताक्षर FIR, जो FIR होती है उसमें आई किसका घोतक है? तो I for information होता है, इसका पूरा फुल फॉर्म है फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। तो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, आई मतलब इंफॉर्मेशन, इसलिए ए ऑप्शन आपका यहां पर सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, पुस्तक दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी है? तो यह पुस्तक जो है डार्विन के द्वारा लिखी गई है, डार्विन के द्वारा, डी ऑप्शन। किस्सा राधा कन्हैया के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं लखनऊ के नवाब वाजिद अली शाह थे, लखनऊ के नवाब वाजिद अली शाह थे। अंग्रेजों को सर्वप्रथम दीवानी का अधिकार निम्न से किसने दिया था? तो यह अधिकार सर्वप्रथम जो है शाह आलम द्वितीय ने दिया था। किसने दिया था? शाह आलम द्वितीय ने दिया था, ठीक है। सत्रह चौसठ के बक्सर के युद्ध के पश्चात शाह आलम द्वितीय ने जो है क्लाइव को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्रदान की थी। आगे बढ़ते हैं, फर्रुखसियर के फरमान के द्वारा अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या अधिकार दिए गए थे? तो इसके द्वारा निःशुल्क व्यापार करने का अधिकार दिया गया था, ठीक है, निःशुल्क निःशुल्क व्यापार करने का अधिकार। आगे बात करते हैं, आठ प्रमुख साहित्यकार अष्टदिग्गज किसके दरबार में रहते थे? तो कृष्णदेव राय के, कृष्णदेव राय के दरबार से संबंधित थे, तुलुव वंश के शासक कृष्णदेव राय के दरबार से, जो कि विजयनगर के शासक थे। तो यहां पर आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। सोलह सौ सतासी में, सोलह सौ सतासी में जब औरंगजेब ने गोलकुंडा किले पर अधिकार किया, उस समय गोलकुंडा का शासक कौन था? तो देखिए अबुल हसन कुतुब शाह, अबुल हसन कुतुब शाह था। तो औरंगजेब का समकालीन यहाँ का कौन था? अबुल अबुल हसन कुतुब शाह था, ठीक है।
आगे चलते हैं, अगला है कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली कौन सी है? तो इनके द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली जो है वो है सांख्य दर्शन। क्या है? सांख्य दर्शन है। जबकि न्याय दर्शन के कौन है? गौतम थे। और उत्तर मीमांसा के जो थे वो प्रवर्तक बादरायण थे, बादरायण, जबकि पूर्व मीमांसा के जो थे जैमिनी। तो ध्यान दीजिएगा, पूर्व मीमांसा के जैमिनी, उत्तर मीमांसा के बादरायण, सांख्य दर्शन के कपिल और न्याय दर्शन के गौतम थे। अगला है, कौन से मूल अधिकार राज्य के साथ व्यक्ति के विरुद्ध भी प्राप्त हैं? कौन से मूल अधिकार राज्य के साथ ही व्यक्ति के विरुद्ध भी प्राप्त हैं? तो यह है आपका अनुच्छेद सत्रह, जो कि अस्पृश्यता का, अस्पृश्यता के खिलाफ जो अधिकार दिया गया है, ठीक है। तो यह राज्य और व्यक्ति दोनों के खिलाफ है। ना ही राज्य किसी के प्रति अनटचेबिलिटी का कोई क्रियाकलाप कर सकती है, ना ही व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के खिलाफ कर सकता। आगे बढ़ते हैं, मार्शल लॉ के दौरान किसी कृत्य के लिए क्षतिपूर्ति देने का उपबंध किस अनुच्छेद में वर्णित है? मार्शल लॉ के दौरान किसी कृत्य के लिए क्षतिपूर्ति देने का उपबंध किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो यह अनुच्छेद 34 में, अनुच्छेद 34 में वर्णित है, जो कि मूल अधिकार वाला जो भाग तीन है उसके तहत आता है। आगे बढ़ते हैं, अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत जारी रिट उत्प्रेषण या प्रतिषेध में मूल अंतर क्या है? तो इन दोनों में मूल अंतर क्या है? देखिए बी ऑप्शन पढ़िए, उत्प्रेषण रिट निर्णय को रद्द करने तथा कार्रवाई की समाप्ति पर, जबकि प्रतिषेध जो होता है रिट कार्रवाई के दौरान कार्रवाई को रोकने हेतु जारी की जाती है। ध्यान रखिएगा, उत्प्रेषण रिट जो होती है पांच प्रकार की रिट जारी कर सकती है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट। तो उत्प्रेषण रिट निर्णय को रद्द करने तथा कार्रवाई की समाप्ति का, जबकि प्रतिषेध रिट कार्रवाई के दौरान कार्रवाई को रोकने हेतु जारी किया जाता है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, कौन सी रिट सरकार एवं व्यक्ति दोनों के विरुद्ध जारी की जाती है? तो यह है आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण, हैबियस कॉर्पस, जिसका अर्थ होता है सशरीर उपस्थित करो। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित विकल्पों के आधार पर असत्य कथन का चयन करना है। तो यहाँ पर देखिए चार कथन दिए गए हैं, चार कथन दिए गए हैं, बताने इनमें से कौन से असत्य हैं। असत्य कथन बताने हैं। पहला, सातवें संशोधन का आधार राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन था, यह कथन आपका सही है। दूसरा, फजल अली आयोग द्वारा भारतीय संघ को 16 राज्यों और तीन संघ राज्य क्षेत्रों में विभाजित करने का सुझाव दिया गया, यह भी सही है। तीसरा, तेरहवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के द्वारा पौंडीचेरी या पुडुचेरी संघ शासित जो है वो संघ शासित क्षेत्र बन गया, नहीं, तेरहवें द्वारा नहीं, चौदहवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के द्वारा, तो तीसरा गलत हो गया। चौथा, फिफ्टी फिफ्टी फोरवें संशोधन या फिफ्टी फोर्थ संशोधन अधिनियम द्वारा गोवा भारत का पच्चीसवां राज्य बना, नहीं, ये आपका कथन गलत है। फिफ्टी फोर्थ नहीं बल्कि फिफ्टी सिक्स्थ अमेंडमेंट के द्वारा जो है गोवा भारत का पच्चीसवां राज्य बना। तो यहाँ पर दूसरा, पहला दूसरा सही है, तीसरा चौथा गलत है, इसलिए सी ऑप्शन हो जाएगा। लॉरेंज वक्र का प्रमुख आशय क्या होता है? तो यह जो है आय विषमता को मेजर करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। आगे बढ़ते हैं, विदेशी मुद्रा के लेन देन से संबंधित है, क्या है? तो टोबिन कर, जो टोबिन कर होता है वो विदेशी मुद्रा के लेन देन से संबंधित है।
देखिए, वर्ष 1970 में टोबिन द्वारा विदेशी मुद्रा के लेन देन के द्वारा जो आय प्राप्त होती है उस पर आरोपित कर को टोबिन कर कहते हैं। अगला है जीरो बेस बजटिंग का सिद्धांत किसने विकसित किया है, किसने किया है? तो यह जो है सिद्धांत पीटर मायर ने, किसने? पीटर मायर ने विकसित किया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन मौखिक एवं साख नीति का इंस्ट्रूमेंट नहीं है? निम्नलिखित में से कौन मौद्रिक एवं साख नीति का इंस्ट्रूमेंट नहीं है? तो देखिए, आपका जो सार्वजनिक ऋण है, सार्वजनिक ऋण मौखिक एवं साख नीति नहीं है, जबकि सांविधिक तरलता अनुपात, रेपो दर, नकद आरक्षण अनुपात, ये सभी जो हैं मौद्रिक एवं साख नीति के उपकरण या इंस्ट्रूमेंट हैं। आगे बढ़ते हैं। विश्व बैंक की उदार ऋण प्रदान करने वाली खिड़की किसे कहते हैं? तो देखिए, विश्व बैंक की उदार ऋण प्रदान करने वाली खिड़की अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ अर्थात आईडीए को कहा जाता है। निम्न में से कौन सा देश हीरा का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इन चारों में रूस जो है, रूस जो इंडियन मिनरल ईयर बुक 2020 है उसके अनुसार रूस हीरा का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। और दूसरे नंबर पे बोत्सवाना है, बोत्सवाना तीसरे पे कनाडा आता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन से देश अम्लीय वर्षा से सर्वाधिक प्रभावित होते हैं? नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करना है। तो इनमें से देखिए आपका कनाडा है, नॉर्वे है, स्वीडन, जो स्कैंडिनेवियन कंट्री हैं, ये अम्लीय वर्षा से सर्वाधिक प्रभावित है। तो वन टू थ्री अर्थात सी ऑप्शन। अफ्रीका में सर्वाधिक तांबा उत्पादक देश कौन सा है? तो यह है आपका डीआर कांगो। डीआर कांगो जो है सर्वाधिक उत्पादक तांबा उत्पादक राज्य है, देश है। दूसरे नंबर पर जाम्बिया आता है। आगे बढ़ते हैं। किस देश में बाजार आधारित लौह एवं इस्पात के कारखाने हैं? किस देश में बाजार आधारित लौह एवं इस्पात के कारखाने हैं? तो किस देश में है? तो यह जापान में है। ठीक है, जापान में बाजार आधारित लौह एवं इस्पात आधारित कारखाने हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष भूमध्य सागरीय वनों में नहीं पाया जाता है? तो इन चारों में देखिए जो सागौन होता है, सागौन ये भूमध्य सागरीय वनों में नहीं पाए जाते हैं। ठीक है, ये मानसूनी वन पाए जाते हैं जो आपके सागौन होते हैं। ठीक, जबकि देखिए, जबकि आपका ओक, चेस्टनट, जैतून ये भूमध्य सागरीय वनों में पाए जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, जो आपका सागौन है ये उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में है। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में सागौन है, शाल है, शीशम है, महुआ, आंवला, सेमल, कुसुम, चंदन इत्यादि प्रजाति के वृक्ष पाए जाते हैं। अगला है, दांतों के डॉक्टर द्वारा किस प्रकार के दर्पण का उपयोग या प्रयोग किया जाता है? दांतों के डॉक्टर के द्वारा जो है अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। ठीक है, अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। अवतल दर्पण का प्रयोग दांतों के डॉक्टर के द्वारा टॉर्च में करते हैं, सर्च लाइट में करते हैं, गाड़ियों के हेडलाइट में करते हैं। ठीक है, दाढ़ी तथा बाल बनाने वाले शीशे के रूप में करते हैं, सौर भट्टी में करते हैं, याद रखिएगा।
सूर्यास्त के समय, सूर्यास्त के समय सूर्य लाल दिखाई देता है, क्यों? क्योंकि प्रकीर्णन के कारण। किस कारण? प्रकीर्णन के कारण दिखाई पड़ता है। सूर्यास्त एवं सूर्योदय के समय सूर्य का रंग लाल दिखाई पड़ता है और आकाश का नीला रंग भी प्रकाश के प्रकीर्णन की वजह से ही दिखाई पड़ता है। फ्यूज तार किसका मिश्र धातु होता है? तो फ्यूज तार जो होता है वो शीशा और टिन का, शीशा और टिन का मिश्र धातु होता है। देखिए फ्यूज तार का गलनांक बहुत कम होता है और आदर्श फ्यूज के जो गुण होते हैं उसमें निम्न गलनांक और उच्च प्रतिरोध होता है। निम्न गलनांक और उच्च प्रतिरोध ये इसके दो गुण होते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। जब पानी में साधारण नमक मिलाया जाता है, जब पानी में साधारण नमक मिलाया जाता है तो पानी के क्वथनांक बिंदु और हिमांक बिंदु क्या होंगे? देखिए पानी में अशुद्धि मिलाने पर, जैसे कि आप नमक मिला दीजिए तो उसका क्वथनांक बढ़ जाता है, जबकि गलनांक क्या होता है? गलनांक जो कि हिमांक के बराबर ही होता है वो आपका घट जाता है, ठीक। तो यहाँ पे क्या होगा? क्वथनांक बढ़ेगा और हिमांक या गलनांक घटेगा। तीस का सी ऑप्शन हो जाएगा। तो इस बात को आप याद रखिएगा हमेशा के लिए कि जब भी पानी में कोई भी अशुद्धि मिलाते हैं, चाहे नमक ही मिलाइए, तो पानी का जो क्वथनांक बॉइलिंग पॉइंट होगा वो बढ़ जाता है, जबकि फ्रीजिंग पॉइंट जो होगा वो क्या होगा? वो घट जाएगा या मेल्टिंग पॉइंट। आगे बढ़ते हैं, थर्टी वन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए थर्टी वन क्या है, किस वृक्ष को मरुस्थल का राजा कहा जाता है? तो किसको कहते हैं? तो आपका खिजड़ी, खिजड़ी का जो वृक्ष होता है, ठीक है, इसे मरुस्थल का राजा कहा जाता है, जो कि सामाजिक वानिकी में प्रयुक्त एक बहुउद्देशीय वृक्ष है। जबकि आपका ब्यूटिया मोनोस्पर्मा, ब्यूटिया मोनोस्पर्मा जिसे साधारण भाषा में ढाक अथवा पलाश का वृक्ष कहते हैं, इसको जंगल की आग कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस खेल का उद्भव भारत में नहीं हुआ माना जाता है? तो आप देखिए शतरंज, पोलो, कबड्डी, इसका उद्भव जो है भारत माना जाता है, जबकि बिलियर्ड्स, बिलियर्ड्स का खेल जो है भारत से नहीं, भारत से उत्पन्न नहीं हुआ है, ठीक है, बल्कि ये संभवतः फ्रांस से उत्पन्न हुआ है या उसका उद्भव हुआ है। तो डी ऑप्शन। निम्नलिखित में से किस खेल का उद्भव इंग्लैंड में नहीं हुआ माना जाता है? तो देखिए आपका lawn tennis, football, hockey, lawn tennis, football, hockey, इसका उद्भव जो है इंग्लैंड में माना जाता है, जबकि वॉलीबॉल का उद्भव जो है ये अमेरिका से माना जाता है, अमेरिका से। खेल और उनके जन्मदाता देश का सही युग्म कौन सा है? तो देखिए आपका यहाँ पर पोलो खेल का, इसमें सी ऑप्शन देखिए, पोलो खेल का जन्मदाता भारत है, ठीक है। इन चारों में सबसे सही जो है पोलो का है, जिसका जन्मदाता देश भारत है। आगे बात करते हैं, जैसे बिलियर्ड्स का जो है कौन सा है? फ्रांस है, ठीक है, बिलियर्ड्स का फ्रांस है। लॉन टेनिस का आपका इंग्लैंड है।
और स्क्वैश का भी आपका, स्क्वैश का नहीं मालूम है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में किस शहर में, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से में किस शहर में 91 में वायुसेना स्थापना दिवस के अवसर पर एयर शो का आयोजन किया गया? तो कहाँ पर किया गया? यह किया गया आपका 8 अक्टूबर 2023 को प्रयागराज में। उत्तर प्रदेश के इनमें से किस कलाकार ने हाल ही में श्री राम मंदिर की अद्भुत पेंटिंग कर ग्रेटेस्ट रिकॉर्ड बनाया है? किसने बनाया है? तो प्रिया सिंह ने। प्रिया सिंह ने काशी की B F B F A B F A final year की छात्रा प्रिया सिंह ने श्री राम मंदिर की अद्भुत पेंटिंग कर वर्ल्ड में ग्रेटेस्ट रिकॉर्ड बनाया है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस का निम्नलिखित में से एंथम सॉन्ग क्या है? तो इनका जो एंथम सॉन्ग है वह है सी ऑप्शन देखिए, चट्टानों की जिद पिघला दी, बाजू को आग बनाया है, कांधे पर सितारे नहीं, हमने यूपी का मान सजाया है। तो फिर से याद रखिएगा, चट्टानों की जिद पिघला दी, बाजू को आग बनाया है, कांधे पर सितारे नहीं, हमने यूपी का मान सजाया है। ये उत्तर प्रदेश पुलिस का एंथम सॉन्ग है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं, देखिए सुनहला सुनहला महल कहाँ पे है? आगरा में। बिजली पाशी का किला कहाँ है? लखनऊ में। रामनगर किला कहाँ पे है? ये आपका रामनगर का किला जो है ये कन्नौज में नहीं है, ये कहाँ पे है रामनगर किला? बनारस में है। शाही किला जौनपुर में। उत्तर प्रदेश राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए पर्यटन निदेशालय की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इसकी स्थापना उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ बहत्तर में 1972 को की गई। अर्जुन द्रौपदी का स्वयंवर स्थल भेड़कुंड स्थित है कहाँ पर? तो यह जो है फर्रुखाबाद में। कहाँ पर है? फर्रुखाबाद में है, फर्रुखाबाद। उत्तर प्रदेश के वर्ष 2022-23 के बजट का आकार कितना रहा है? तो यह है छह लाख बानवे हजार छः, कितना है? छह लाख बानवे हजार, एक सेकेंड, छह लाख, नहीं नहीं थोड़ा गड़बड़ हो गया। वर्तमान वर्ष 2023-24 में उत्तर प्रदेश के बजट का आकार, यहाँ पे कुछ गड़बड़ लिखा गया है, एक सेकेंड देखिए बजट कितना है। ये बजट जो है आपका छः लाख नब्बे हजार दो सौ बयालीस करोड़ तिरालीस लाख रुपए का है। ठीक है, सी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं। अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन कांड का, कथन कांड का आपका प्रश्न है। कथन दिया गया है कि भोजपुरी पूर्वी उत्तर प्रदेश की लोक भाषा है। भोजपुरी पूर्वी उत्तर प्रदेश की लोक भाषा यह सही है। कारण पूर्वी उत्तर प्रदेश के लोग अन्य भाषाओं में असहज होते हैं, ये कथन आपका गलत है। ठीक है, तो देखिए पूर्वी उत्तर प्रदेश के लोग भोजपुरी के अतिरिक्त अन्य भाषाओं का प्रयोग भी सहजता से करते हैं, इसलिए आपका कारण गलत है, आपका कथन सही है। तो ए सी ऑप्शन हो जाएगा, ए सत्य किंतु आर असत्य है। Prince of Wales museum, Prince of Wales museum कहाँ स्थित है? तो यह आपका मुंबई में है, महाराष्ट्र के मुंबई में अवस्थित है। ठीक है, इसे छत्रपति शिवाजी महाराज वस्तु संग्रहालय के नाम से भी जाना जाता है। गोलकुंडा किला कहाँ अवस्थित है? तो गोलकुंडा किला जो है तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में अवस्थित है। हवा महल कहाँ पे है? तो हवा महल राजस्थान के जयपुर में स्थित है। ठीक है, इसका निर्माण महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने, सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था। आगे बढ़ते हैं।
उन्नीस पे पावर एक सौ चौवालीस का यूनिट या इकाई अंक क्या है? तो इस हम यहाँ पे मैथ के प्रश्न को छोड़ते हुए आगे बढ़ते हैं और हिंदी के प्रश्न में पहुंचते हैं, ठीक है। हिंदी के खंड को देखते हैं। 51 नंबर क्वेश्चन, नीचे दिए गए वाक्य का सबसे उपयुक्त हिंदी अनुवाद क्या होगा? I wonder if it is a true, I wonder if it is a true. तो देखिए इसका होगा सी ऑप्शन, मुझे आश्चर्य ही है कि क्या यह सच है। आगे बढ़ते हैं। Sneha is so angry that she will not accept to talk with us का हिंदी अनुवाद क्या होगा? तो इसकी हिंदी अनुवाद जो होगा ए ऑप्शन देखिए, स्नेहा इतने गुस्से में है कि वह हमारे साथ बात करना स्वीकार नहीं करेगी। अगला है वह पपीता नहीं खाती है, इस वाक्य का अंग्रेजी में अनुवाद क्या होगा? तो इसका अंग्रेजी अनुवाद होगा सी ऑप्शन देखिए, she does not eat papaya. अध्यापन का अंग्रेजी अनुवाद क्या होगा? तो इसका होगा टीचिंग, क्या होगा? टीचिंग होगा, ए ऑप्शन, ठीक है। टीचर का मतलब होता है शिक्षक या अध्यापक, इंस्पेक्शन मतलब होता है निरीक्षण, एजुकेशन मतलब होता है शिक्षा। प्रशंसा पत्र का अंग्रेजी अनुवाद क्या होगा? अंग्रेजी अनुवाद इसका क्या होगा? टेस्टिमोनियल। टेस्टिमोनियल का मतलब होता है प्रशंसा पत्र। सर्टिफिकेट का मतलब होता है प्रमाण पत्र। आइडेंटिटी कार्ड मतलब पहचान पत्र। रिकमेंडेशन लेटर मतलब अनुशंसा पत्र या सिफारिश पत्र। डेपुटेशन, डेपुटेशन शब्द का उपयुक्त हिंदी अनुवाद क्या होगा? डेपुटेशन का मतलब होता है प्रतिनियुक्ति, प्रतिनियुक्ति। प्रशासन की अंग्रेजी क्या होगी? एडमिनिस्ट्रेशन। स्थगित की अंग्रेजी क्या होगी? एडजर्न्ड या पोस्टपोन। और परिवीक्षा की क्या होगी? प्रोबेशन। आगे बात करते हैं, मेमोरेंडम शब्द को हिंदी में परिभाषित कीजिए। मेमोरेंडम का मतलब होता है ज्ञापन। मेमोरेंडम का मतलब क्या होता है? ज्ञापन होता है। संरक्षण की अंग्रेजी क्या होगी? प्रोटेक्शन या कंजर्वेशन। कार्यशाला की वर्क, वर्कशॉप होगी। परिपत्र की सर्कुलर होगी। आज भारत रक्षा क्षेत्र में पूरी तरह से आत्मनिर्भर हो गया है, इस वाक्य का अंग्रेजी रूपांतरण क्या होगा? तो इसका अंग्रेजी रूपांतरण ए ऑप्शन देखिए, today India, today India ही इंडिया हैज होगा, यहाँ पे पूरा ये मिस्टेक है, India has become completely self reliant reliant in the defence sector. आगे बढ़ते हैं, संकल्प या संस्ताव, संकल्प या प्रस्ताव यहां होना चाहिए, एक सेकेंड, ये संस्थाओं ही है। संकल्प या संस्थाओं के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो असत्य है? तो देखिए यहां पर पहला, संकल्प में विषय की पृष्ठभूमि और कारण, सरकारी आदेश और जिनको प्रतियां भेजनी होती है उसका उल्लेख नहीं किया जाता, यह कथन गलत है, किया जाता है, ठीक है। तो पहला वाला कथन जो है आपका वो गलत है। देखिए अधिसूचना की तरह ही संकल्प या संस्थाओं भी गजट, राजपत्र या गजट में प्रकाशित किए जाते हैं। संकल्प या संस्थाओं के भाग अनुभाग का उल्लेख आवश्यक होता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला गलत है, बाकी अन्य सही है। आयोग या जांच समिति के प्रतिवेदन की घोषणा के लिए, नीतिगत प्रश्नों पर सरकारी निर्णय की घोषणा के लिए, किसी समस्या पर निष्पक्ष समिति सम्मति के लिए आयोग की, आयोग या जांच समिति की घोषणा के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर साठ देखते हैं। टिप्पण के बारे में कौन सा कथन जो है वो सत्य नहीं है?
तो देखिए पहला, ये संक्षिप्त होता है, संक्षिप्त होना चाहिए, सही है। मूल पत्र पर ही लिखा गया हो, गलत। सर देखिए ये आपका बी वाला ऑप्शन जो है ये सही नहीं है। सी, विचाराधीन विषय के निस्तारण संबंधित सभी बातों का संक्षिप्त उल्लेख हो, ये सही है। टिप्पण लेखक लिपिक सहायक, लेखक लिपिक, टिप्पण लेखक जो है लिपिक सहायक कार्यालय अधीक्षक के नाम से आद्याक्षर बाईं ओर होना चाहिए। तो यहाँ पर बी वाला सही नहीं है। देखिए टिप्पण के बारे में बात करें, सरकारी कार्यालयों में कार्य संपादन का, का यह एक माध्यम है। कोई भी टिप्पण मूल पत्र पर नहीं लिखा जाना चाहिए, इसलिए आपका बी वाला ऑप्शन जो है गलत है कि मूल पत्र पर ही लिखा गया हो। उसके लिए कोई अन्य कागज या रफ सीट का प्रयोग करना चाहिए। अगला है, कार्यालय में आने वाले पत्रों की सूचना जिस पुस्तिका में लिखी जाती है उसे क्या कहते हैं? उसे आवक रजिस्टर कहते हैं, आवक रजिस्टर कहते हैं। जबकि जावक रजिस्टर में जो जाने वाले पत्रों का रजिस्टर होता है, ठीक है, और जो पत्र रजिस्टर होता है इनमें सभी पत्र पत्रों संबंधित सूचनाएं रजिस्टर किया जाता है। अगला है, दूसरों को उपदेश देने वाले दुनिया में बहुत हैं, परंतु ऐसे लोग कम है जो स्वयं को उपदेश देते हैं और स्वयं को सुधारते हैं। अधिकांश व्यक्ति स्वयं बुराइयों से घिरे रहते हैं, लेकिन औरों को ठीक रहने की सलाह देते हैं। ऐसे लोगों का जीवन छल कपट से परिपूर्ण होता है। तो यह कथन इसमें इसका मतलब क्या है? पर उपदेश कुशल बहुतेरे। इसको यदि आप कह सकते हैं मुहावरे के फॉर्म में लिखेंगे तो पर उपदेश कुशल बहुतेरे। फिसल पड़े तो हर गंगे, फिसल पड़े तो हर गंगे लोकोक्ति का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है, इसका अर्थ है मजबूरी में काम करना, मजबूरी में काम करना। अगला है सबको समान समझना, सबको समान समझना, इस मुहावरे का अर्थ क्या है? अड़ंगा लगाना, अकल का दुश्मन होना, एक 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 कोना देखना, ये सब इनमें से कोई नहीं है। सबको समान समझना का मतलब होता है एक आंख से देखना, एक आंख से देखना। आगे बढ़ते हैं, मतलब सबको समान समझना किस मुहावरे का अर्थ है? तो एक आंख से देखने का अर्थ होता है सबको समान समझना। आगे बढ़ते हैं, खटाई में पड़ना, खटाई में पड़ना का सही अर्थ क्या है? झमेले में पड़ना। किसी कार्य को करने का संकल्प करना मुहावरा का सही अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है दृढ़ निश्चय करना। पौ बारह होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो इसका होगा सभी तरह की सुख सुविधाओं का होना, सभी तरह की सुख सुविधाओं का होना। आगे बढ़ते हैं, अर्थात खूब लाभ होना। देवासुर में कौन सा समास है? देवासुर में द्वंद्व समास है। देवासुर में द्वंद्व, द्वंद्व समास में सभी पद प्रधान होते हैं। भागीरथ प्रयास मुहावरे के लिए उचित चयन कीजिए। उचित शब्द क्या होगा? भागीरथ प्रयास मतलब हो गया आपका असाधारण प्रयास। कनिष्ठिका और मध्यमा के बीच की उंगली को क्या कहते हैं? तो इसे जो है अनामिका कहते हैं। कनिष्ठिका और मध्यमा के बीच की उंगली को अनामिका कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 71 देखते हैं।
जिसके पेट में माँ ने रस्सी या दाम बाँध दी उसे क्या कहते हैं? उसे दामोदर कहते हैं। पीछे पीछे चलने वाला वाक्यांश के लिए शब्द क्या होगा? इसे कहते हैं अनुगामी। जिसकी कोई कीमत ना हो सके, जिसकी कोई कीमत ना हो सके उसे क्या कहते हैं? अमूल्य। थोड़ा नपा तुला भोजन करने वाला वाक्य करने वाला वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? इसके लिए आपका शब्द हो जाएगा आपका मिताहारी। मिताहारी। गुरु के समीप रहकर अध्ययन करने वाला ये अंतेवासी होता है। क्या होता है? अंतेवासी। जिसके हृदय पर आघात हुआ हो, जिसके हृदय पर आघात हुआ हो उसे मर्माहत कहते हैं। जो अपने पद से हटाया गया हो, जो अपने पद से हटाया गया उसे पदच्युत कहते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा है? यहाँ पे चार वाक्य दिए गए हैं, कौन सा शुद्ध है? देखिए इसमें से आप पढ़ेंगे तो मे, मेरे घर के पास एक हलवाई की दुकान, एक हलवाई की दुकान है, ये गलत है। यहां पर सही क्या होगा? डी ऑप्शन देखिए, मेरे घर के पास हलवाई की एक दुकान है, ठीक है, हलवाई की एक दुकान है, ये आपका कथन सही होगा। आगे बढ़ते हैं, 79 नंबर देखते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो श्री कृष्ण के अनेकों नाम गलत है, श्री कृष्ण के अनेक नाम है, अनेकों नहीं होता अनेक होता, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा है? 80 नंबर क्वेश्चन, इसमें देखिए आप बी ऑप्शन पढ़िए। देखो फूलों पर भौरे गुंजार कर रहे हैं, भौरे भिनभिनाते नहीं हैं, न ही गुजारते हैं, ठीक है, गुंजार कर रहे हैं। तो देखो फूलों पर भौरे गुंजार कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा है? शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो देखिए इसमें ए ऑप्शन देखिए, उसकी शंका का निवारण हो गया, शंका समाप्त, समाधान, शंका नहीं रही, ये गलत है। इसका ए ऑप्शन उसकी शंका का निवारण हो गया, ये आपका सही है। अगला है शुद्ध संयुक्त वाक्य का उदाहरण कौन सा है? शुद्ध संयुक्त वाक्य का उदाहरण आप सी ऑप्शन पढ़िए, पढ़िए, मुझे परीक्षा देनी है और मैं गोरखपुर जा रहा हूं, यहाँ पे और क्या है, संयुक्त कर रहा है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द, तो इसमें से आप देखिए जो सी ऑप्शन में क्लेश लिखा है, ये क्लेश का शुद्ध वर्तनी है। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है 84 में? तो आप इसमें देखिए श्रृंगार के लिए जो सी ऑप्शन में श्रृंगार है, सी ऑप्शन में ये आपका सही है। इनमें से शुद्ध वर्तनी का शब्द कौन सा है 85 नंबर में देखिए, तो इसमें जो आपका ए ऑप्शन में हिरण्यकश्यप लिखा है, हिरण हिरण कश्यपु, ये आपका शुद्ध है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है? तो इसमें देखिए रमा इंदिरा कमला, रमा इंदिरा कमला ये लक्ष्मी के पर्यायवाची हैं, परंतु भारती जो है सरस्वती का पर्यायवाची है, भारती सरस्वती का। निम्नलिखित शब्दों में से एक शब्द शंकर का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? कौन सा शंकर का पर्यायवाची नहीं? देखिए ललाटच, ललाटाच, गंगाधर, त्रिलोचन, ये सभी शंकर के हैं, परंतु शशधर जो है, शशधर ये शंकर का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है, यहाँ पर डी ऑप्शन। निम्नलिखित में से एक शब्द आम का पर्यायवाची नहीं है, कौन सा आम का पर्यायवाची नहीं? देखिए अतिसौरभ, सहकार, रसाल, अतिसौरभ, सहकार, सहकार, रसाल, ये सभी जो है आम के पर्यायवाची, परंतु अंबु जो है, अंबु आम का पर्यायवाची नहीं है, अंबु जल का पर्यायवाची है। अगला है निम्नलिखित में से एक, एक जो है स्वर्ण का पर्यायवाची शब्द नहीं है, कौन सा नहीं है? देखिए इसमें हेम, हाटक, कलधौत, हेम, हाटक, कलधौत ये स्वर्ण के पर्यायवाची हैं, स्वर्ण के, सोना के, जबकि आपका हिरण्या जो है, हिरण्या ये स्वर्ण का पर्यायवाची नहीं है। अगला है उसके प्राण पखेरु उड़ गए, वाक, इस वाक्य में पखेरु शब्द किसका पर्यायवाची? पखेरु जो होता है पक्षी का पर्यायवाची, किसका है? पक्षी का। भौतिक का विलोम क्या होगा? भौतिक का जो है आध्यात्मिक होगा, भौतिक का क्या हो जाएगा? आध्यात्मिक होगा। निषिद्ध का, निषिद्ध का विलोम क्या होगा? निषिद्ध का आपका विहित होगा, निषिद्ध का विहित हो जाएगा। निश्चित का अनिश्चित होगा, उचित का अनुचित हो जाएगा, निर्मित का अनिर्मित हो जाएगा। यहाँ पे बी ऑप्शन। जोड़ का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? जोड़ का क्या होगा? जोड़ का घटाव होगा, जोड़ का घटाव हो जाएगा, गुणा का भाग हो जाता है। भूगोल का क्या होगा? भूगोल का विलोम खगोल होगा, भूगोल का इतिहास नहीं होगा, खगोल होगा, ध्यान रखिएगा। प्राची शब्द का विपरीत क्या होगा? विलोम क्या होगा? प्राची का विलोम जो है आपका, प्राची शब्द का विपरीत प्रतीची होगा, क्या होगा? प्राची का प्रतीची होगा। अब आगे एक गद्यांश दिया गया है, उस पर पांच प्रश्न दिए गए, उन प्रश्नों को हमें इस गद्यांश के माध्यम से सॉल्व करना है। तो पहले गद्यांश को पढ़ लेते हैं। देखिए, पारखी डॉक्टर बोगल ने, पारखी डॉक्टर बोगल ने यूं ही चंपा को अचंभा नहीं कह डाला, अचंभा नहीं कह डाला था, और इसमें सैलानी भी इस नगरी में यूं ही नहीं खींचे चले आते। देखिए, चंबा की वादियों में ऐसा कोई सम्मोहन जरूर है जो सैलानियों को मंत्रमुग्ध कर देता है और वे बार बार यहाँ दस्तक देने चले आते हैं। जहां मंदिर में उठती स्वर लहरियां परिवेश को आध्यात्मिक बनाती हैं, वहीं रावी नदी की मस्त रवानगी और पहाड़ों से आते शीतल हवा के झोंके से, झोंकों से सैलानियों को ताजगी का एहसास कराते हैं। चंपा का इतिहास, चंबा का इतिहास कला, धर्म और पर्यटन जो है, धर्म और पर्यटन का मनोहारी मेल है। और चंबा के लोग अलमस्त फक्कड़ तबीयत के हैं। चंबा की पहाड़ियों को ज्यों-ज्यों हम पार करते हैं, आश्चर्यों के कई वर्ग सामने खुलते चले जाते हैं। देखिए, प्रकृति अपने दिव्य सौंदर्य की झलक दिखलाती है। चंबा के सौंदर्य को आत्मसात करने के बाद ही डॉक्टर बोगल ने इसे अचंभा कहा होगा। चंबा का यह सौभाग्य रहा कि उसे एक से बड़ा एक, एक से एक बड़ा कलाप्रिय धार्मिक और जनसेवक राजा मिला। इन राजाओं के काल ने न सिर्फ यहाँ की लोक कलाएं फली फूली, अपितु इनकी ख्याति चंबा की सीमाओं को पार करके पूरे भारत में फैली। इन कलाप्रिय नरेशों में राजसिंह सिंह, राजश्री सिंह, राजा राम सिंह व राजा भूरी सिंह के नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय हैं। वास्तुकला हो या भित्ति चित्रकला, मूर्तिकला हो या काष्ठकला, जितना प्रोत्साहन इन्हें चंबा में मिला शायद ही अन्यत्र कहीं मिला हो। चंबा की कलम शैली ने खास अपनी पहचान बनाई है। किसी घाटी की ऊंचाई पर खड़े होकर देखें तो समूचा चंबा शहर भी किसी अनूठी कलाकृति जैसा ही लगता है।
अब इस पर आधारित प्रश्नों को देखें। 96 नंबर क्वेश्चन, चंबा का इतिहास धर्म और पर्यटन का कैसा मेल है? तो मन को हरने वाला। डॉक्टर बोगल ने चंबा का चंबा, चंबा का अचंभा कब कहा? तो उन्होंने कब कहा? सौंदर्य को आत्मसात के आत्मसात के बाद। चंबा को सौभाग्यशाली क्यों कहा गया? क्यों कहा गया? तो इसे जो है यहाँ के राजाओं के कारण कि अच्छे राजा मिले। चंबा की किस शैली ने अपनी पहचान बनाई है? तो चंबा की किस शैली ने बनाई है? तो कलम शैली ने, कलम शैली ने। वशीकृत शब्द का समानार्थी शब्द अनुच्छेद में पहचानिए। वशीकृत शब्द का, तो वशीकृत का क्या होगा? मंत्रमुग्ध करना, तो बी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, अब कंप्यूटर पर आधारित प्रश्नों को देख लेते हैं। तो चलिए, पहला है वह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को स्वीकार कर सकता है, डेटा प्रोसेस करता है तथा आउटपुट उत्पन्न करता है और परिणामों को भविष्य में प्रयोग के लिए स्टोर करता है, क्या कहलाता है? इसे कंप्यूटर कहते हैं। क्या कहते हैं? कंप्यूटर कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कंप्यूटर का मूल कार्य क्या है? कंप्यूटर का मूल कार्य क्या है? इनपुट, स्टोरेज, प्रोसेसिंग, इनमें से ये सभी कार्य इसके कार्य मूल कार्यों में है। इनमें से कौन गणना का कार्य नहीं कर सकता है? तो देखिए, आपका कैलकुलेटर कर सकता है, कंप्यूटर कर सकता है, मोबाइल फोन कर सकता है, परंतु प्रिंटर जो है ये प्रिंट करने का कार्य करता है, कैलकुलेट करने का कार्य नहीं करता। कंप्यूटर में यूजर को क्या कहा जाता है? तो कंप्यूटर में यूजर को जो है ह्यूमन वेयर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ह्यूमन वेयर भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। अगला है, प्रोग्राम के निर्देशों को बाइनरी में दर्शाया गया है और किसमें संग्रहित किया गया है? जिसमें से वे सीपीयू द्वारा प्राप्त, डिकोड और निष्पादित किए गए हैं। तो ये है आपका मेमोरी। प्रोग्राम के निर्देशों को बाइनरी में दर्शाया गया है और मेमोरी में संग्रहित किया गया है, जिसमें से वे सीपीयू द्वारा प्राप्त, डिकोड और निष्पादित किए गए हैं। मस्तिष्क की तुलना किससे की जाती है? तो इसकी तुलना जो है कंप्यूटर से की जाती है। एक कंप्यूटर सिस्टम की वैचारिक डिजाइन और मौलिक परिचालन संरचना है, क्या है? तो देखिए, आपका कंप्यूटर आर्किटेक्चर जो है एक कंप्यूटर सिस्टम की वैचारिक डिजाइन और मौलिक परिचालन संरचना है। आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर प्रोसेसिंग द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है क्या? कंप्यूटर प्रोसेसिंग द्वारा क्या करता है? तो डेटा, डेटा को इंफॉर्मेशन में कंप्यूटर जो है प्रोसेसिंग द्वारा डेटा को इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है। यहाँ पर बी ऑप्शन। किसे कंप्यूटर का जनक माना जाता है? तो देखिए चार्ल्स बैबेज को, चार्ल्स बैबेज को जो है कंप्यूटर का जनक माना जाता है। ठीक, अगला है निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर के हार्डवेयर का एक भाग नहीं है? तो देखिए कंप्यूटर के हार्डवेयर का मॉनिटर, कीबोर्ड, सीपीयू ये हार्डवेयर है, परंतु माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो है ये सॉफ्टवेयर है। माइक्रो कंट्रोलर के संदर्भ में पीआईसी का अर्थ क्या है? माइक्रो कंट्रोलर के अर्थ में पीआईसी का मतलब है पेरीफेरियल, पेरीफेरियल इंटरफेस कंट्रोलर, कंट्रोलर, ठीक है, डी ऑप्शन। अगला है कंप्यूटर के हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है? यहाँ पर दो कथन आपको दिए गए हैं। पहला, कंप्यूटर हार्डवेयर भौतिक उपकरण है, सही है। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर उन प्रोग्रामों का संग्रह जो हार्डवेयर को अपना काम करने में सक्षम बनाते हैं। तो दो के दोनों कथन सही है, ए और बी, ए ऑप्शन हो जाएगा। यूएसबी का पूर्ण रूप क्या है? यूएसबी का पूर्ण रूप है universal serial bus, universal serial bus है, ठीक है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है एक कंप्यूटर में सभी अंकगणितीय तथा तार्किक परिचालन किसके द्वारा किया जाता है? तो ये जो है आपका A L U, A L U अर्थात अर्थमेटिक, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट के द्वारा किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर नहीं है? देखिए आपका प्रिंटर, सी आर टी, असेंबलर, देखिए इसमें से कौन सा है? आपका चुंबकीय टेप हो गया, प्रिंटर हो गया, सी आर टी हो गया, ये हार्डवेयर के उदाहरण है। जबकि असेंबलर जो होता है ये असेंबली भाषा को मशीन भाषा में परिवर्तित करता है। असेंबलर एक प्रोग्राम है जो असेंबली भाषा को मशीन भाषा में परिवर्तित करता है। इस प्रकार से ये सॉफ्टवेयर है। इनमें से कौन सा एक हार्डवेयर अवयव नहीं है? तो देखिए इनपुट यंत्र, सीपीयू, मेमोरी यंत्र, ये सभी हार्डवेयर में आते हैं, परंतु ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम ये हार्डवेयर के तहत नहीं आता है। ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोग्रामों का समूह होता है। आगे बढ़ते हैं, 117 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इनमें से कौन सा कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? कौन सा कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? तो देखिए आपका माउस, प्रिंटर, मॉनिटर ये हार्डवेयर है, परंतु एक्सेल जो होता है ये सॉफ्टवेयर होता है। अगला है निम्न से कौन सा कंप्यूटर, कौन कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? तो देखिए प्रिंटर है, माउस है, कीबोर्ड है, परंतु कंपाइलर जो होता है ये सॉफ्टवेयर में आता है। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का एक हार्डवेयर घटक नहीं है? कीबोर्ड है, प्रिंटर है, माउस है, परंतु मेमोरी जो है ये हार्डवेयर घटक के तहत नहीं आती है। सॉफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य डेटा को किसमें बदलना होता है? सूचना में, इंफॉर्मेशन में बदलना होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कंप्यूटर की प्रोसेसिंग यूनिट, निम्नलिखित में से कंप्यूटर की प्रोसेसिंग यूनिट कौन सी होती है? तो सीपीयू होती है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, सीपीयू। यहाँ पर ए ऑप्शन। अगला है कंप्यूटर में एक शब्द का आकार कितना होता है? तो इसका आकार कंप्यूटर में निश्चित है, लेकिन विभिन्न कंप्यूटरों के बीच ये भिन्न होता है। ठीक है, कंप्यूटर में एक शब्द का आकार एक कंप्यूटर में निश्चित होता है, लेकिन विभिन्न कंप्यूटरों के बीच भिन्न भिन्न होता है। निम्नलिखित में से कौन सा सीपीयू का घटक है? सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का घटक कौन सा है? तो इसमें देखिए एएलयू, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और आपका कंट्रोल यूनिट, ये सीपीयू के घटक हैं। डी ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सा भंडारण युक्ति, भंडारण युक्ति सीपीयू के साथ सीधे बातचीत करता है? निम्नलिखित में से कौन सा भंडारण युक्ति, मतलब जहाँ पे स्टोरेज होता है, युक्ति सीपीयू के साथ सीधे बातचीत करता है, तो यह आपका है प्राथमिक भंडारण, ठीक है, प्राइमरी स्टोरेज। आगे बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शेष तीनों से असंगत है। तो आप यहाँ पर देखें, cache memory, arithmetic and logic unit, control unit, ये तीनों जो है इंस्ट्रक्शन डिकोडर से अलग हैं। क्यों? देखिए, cache memory, arithmetic and logic unit और कंट्रोल यूनिट, ये सभी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट मतलब अर्थात सीपीयू के भाग हैं, जबकि इंस्ट्रक्शन डिकोडर जो है, इंस्ट्रक्शन डिकोडर ये जो है आपका प्रोसेसर का संयोजक सर्किट होता है। सीपीयू को क्या कहा जाता है? सीपीयू को क्या कहते हैं? इसे जो है कंप्यूटर का मस्तिष्क, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर कहते हैं। अगला है इनपुट आउटपुट प्रोसेसिंग और स्टोरेज की प्रक्रिया को जिस यूनिट की देखरेख में किया जाता है, इनपुट आउटपुट प्रोसेसिंग और स्टोरेज की प्रक्रिया को जिस यूनिट की देखरेख में किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? उसे जो है कंट्रोल यूनिट कहते हैं। क्या कहते हैं? कंट्रोल यूनिट कहा जाता है। कंट्रोल यूनिट को कंप्यूटर का क्या कहते हैं? कंट्रोल यूनिट को कंप्यूटर का स्नायु केंद्र कहते हैं अथवा मस्तिष्क कहा जाता है, स्नायु केंद्र अथवा मस्तिष्क कहते हैं। किसी कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा कौन सा होता है? तो सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा इसका सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। अगला है 130 नंबर क्वेश्चन, 130, माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे क्या कहा जाता है? उसे भी कहा जाता है, क्या कहा जाता है? उसे माइक्रोचिप भी कहा जाता है। ये ऑप्शन। कंप्यूटर चिप का दूसरा नाम क्या है? कंप्यूटर चिप का दूसरा नाम जो है आपका वो माइक्रोचिप है। ये ऑप्शन। ए एल यू का पूर्ण रूप क्या है? ए एल यू का पूर्ण रूप है arithmetic logic unit, arithmetic logic unit, ठीक है। तो यहां पर आपका सी ऑप्शन हो जाएगा, सी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, अगला है निम्नलिखित में से डेटा प्रोसेसिंग के दौरान वास्तविक निर्देश कहाँ क्रियान्वित होता है? तो वास्तविक निर्देश जो है वो आपका arithmetic logic unit A L arithmetic A L U में होता है। ए एल यू और कंट्रोल यूनिट को एक साथ आमतौर पर किसके रूप में जाना जाता है? तो इसे आमतौर पर प्रोसेसर के रूप में जाना जाता है, प्रोसेसर के रूप में, ठीक है। कंप्यूटर की मेमोरी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और इनपुट आउटपुट डिवाइस को बतलाता है कि किसी कार्यक्रम के इंस्ट्रक्शन को कैसे प्रतिक्रिया देना है। क्या बताता है? तो जो कंट्रोल यूनिट होता है, देखिए यहाँ पर क्या भरा जाएगा, control unit. Control unit computer की मेमोरी, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और इनपुट आउटपुट डिवाइस को बताता है कि किसी कार्यक्रम के इंस्ट्रक्शन को कैसे प्रतिक्रिया देना है। मेमोरी और एलयू के मध्य डेटा का अंतरण करती है कौन? तो यह कंट्रोल यूनिट करती है। कौन करती है? Control unit. कंप्यूटर के किस भाग को नर्व सिस्टम कहा जाता है? तो यह जो है कंट्रोल यूनिट। कंप्यूटर के किस भाग को नर्व नर्व सिस्टम कहा जाता है? कंट्रोल यूनिट को। आगे बढ़ते हैं, माइक्रो प्रोसेसर और मेमोरी को जोड़ने वाले तारों सेट ता, तारों सेट जिसके माध्यम से डेटा प्रवाहित होता है क्या कहलाता है? तो इसे डे, डेटा बस कहते हैं। क्या कहते हैं? डेटा बस कहते हैं। माइक्रो प्रोसेसर और मेमोरी को जोड़ने वाले तारों को तारों के सेट जिसके माध्यम से डेटा प्रवाहित होता है उसे डेटा बस कहते हैं। कंप्यूटर के हर प्रमुख हिस्से से जुड़े एकीकृत सर्किट को कंप्यूटर के हर प्रमुख हिस्से से जुड़े एकीकृत सर्किट को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मदरबोर्ड कहा जाता है। सर्किट को मदरबोर्ड कहा जाता है। सीपीयू और रैम स्थित होते हैं कहाँ पर? तो ये दोनों जो होते हैं आपके मदरबोर्ड में स्थित होते हैं। सीपीयू और आपका रैम मदरबोर्ड में स्थित होते हैं। आगे बढ़ते हैं, 141 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, 141। यूएसबी टर्म का फुल फॉर्म क्या होता है? यूएसबी का, तो इसका होता है universal serial bus, universal serial bus अर्थात सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है कंप्यूटर में एक मदरबोर्ड के बनावट और आकार को दिया गया शब्द क्या है कंप्यूटिंग में? तो देखिए कंप्यूटिंग में फॉर्म फैक्टर, कंप्यूटर में फॉर्म फैक्टर जो होता है एक मदरबोर्ड के बनावट और आकार को दिया गया शब्द है। कंप्यूटर निम्न से कौन सा कार्य नहीं करता है? तो देखिए आपका अंडरस्टैंडिंग, ये कंप्यूटिंग का कार्य करता है, प्रोसेसिंग का कार्य करता है, आउटपुटिंग का कार्य करता है, परंतु अंडरस्टैंडिंग का कार्य नहीं करता है। निम्नलिखित में से कौन सा या से मूल ऑपरेशन कंप्यूटर द्वारा किया जाता है या किए जाते हैं? तो इसमें देखिए अंकगणितीय ऑपरेशन करता है, तार्किक ऑपरेशन करता है, संचय और पुनर्प्राप्ति, ये सभी ऑपरेशन जो है कंप्यूटर द्वारा किया जाता है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा इनमें से सभी। अगला है 145 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ देखिए डी ऑप्शन भैया, डी ऑप्शन जानकारी का एक अर्थ है यह डेटा चुनने, यह देखिए कंप्यूटर में जानकारी का अर्थ है डेटा चुनने, इसे सारांशित करने और इसे एक इस प्रकार प्रस्तुत करने के लिए होता है कि यह प्राप्तकर्ता के लिए उपयोगी हो। ठीक है, यहाँ पर डी ऑप्शन भरा जाएगा। निम्न में से कौन से गुण कंप्यूटर के स्थिति के अनुरूप लचीले व्यवहार को दर्शाते हैं? तो यह है बहुकौशल या वर्सटिलिटी। ठीक है, वर्सटिलिटी जो होता है ये गुण कंप्यूटर के स्थिति के अनुरूप लचीले व्यवहार को दर्शाता है, जबकि सटीकता, विश्वसनीयता कंप्यूटर की विशेषताएं हैं। यदि हम किसी कंप्यूटर सिस्टम में बार बार एक जैसा इनपुट डालते हैं तो हमें समान परिणाम मिलता है। कंप्यूटर की यह विशेषता क्या कहलाती है? तो यह विश्वसनीयता कहलाती है। क्या कहलाती है? विश्वसनीयता, रिलेबिलिटी कहलाती है। अगला है कंप्यूटर की निम्न में से कौन सी विशेषता इसे बिना मानव के हस्तक्षेप के कार्य करने में सक्षम बनाती है? तो यह है ऑटोमेटिक जो होता है वो। अगला है एच डी एम आई का, एच डी एम आई का पूर्ण रूप क्या है? तो एच डी एम आई का पूर्ण रूप है high definition, high definition multimedia interface. अगला है बिना किसी थकान या एकाग्रता की कमी के एक ही सटीकता के साथ कंप्यूटर द्वारा लाखों गणनाएं की जा सकती हैं। दिए गए विकल्पों में से कौन सा कंप्यूटर की इस, इस संपत्ति का प्रतिनिधित्व करता है? तो देखिए इस क्षमता का जो प्रतिनिधित्व करता है वो है आपका डिजिलेंस, डिजिलेंस। यहाँ पे बी ऑप्शन हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।